राजधर्म। कौटिल्य अर्थशास्त्र चाणक्य विरचित ग्रंथ है, जिसमें राजा के कर्तव्यों का, आर्थिक तंत्र के विकास का, प्रभावी शासन एवं दंड व्यवस्था आदि का विवरण दिया गया है। प्रजा के सुख में राजा का सुख निहित है। प्रजा के हित में ही उसे अपना हित दिखना चाहिए। जो स्वयं को प्रिय लगे उसमें राजा का हित नहीं है। उसका हित तो प्रजा को जो प्रिय लगे उसमें है। राजा को चाहिए कि वह नित्य प्रति उद्यमशील होकर अर्थोपार्जन तथा शासकीय व्यवहार संपन्न करे। उद्यमशीलता ही अर्थ यानी संपन्नता का मूल है एवं उसके विपरीत उद्यमहीनता अर्थहीनता का कारण है। उद्यमशीलता के अभाव में पहले से जो प्राप्त है एवं भविष्य में जो प्राप्त हो पाता, उन दोनों का ही नाश निश्चित है। उद्यम करने से ही वांछित फल प्राप्त होता है और उसी से आर्थिक संपन्नता मिलती है। कौटिल्य ने अपना यह मत व्यक्त किया है कि राजा का कर्तव्य अपना हित साधना और सत्ता सुख भोगना नहीं है। आज के युग में राजाओं का स्थान जनप्रतिनिधियों ने ले लिया है, जिन्हें आम जनता शासकीय व्यवस्था चलाने का दायित्व सौंपती है। कौटिल्य की बातें तो उन पर अधिक ही प्रासंगिक मानी जाएंगी, क्योंकि वे जनता के हित साधने के लिए जनप्रतिनिधि बनने की बात करते हैं। उद्योग शब्द से मतलब है निष्ठा के साथ उस कार्य में लग जाना जो व्यक्ति के लिए उसकी योग्यता अनुसार शासन ने निर्धारित किया हो या जिसे उसने अपने लिए स्वयं चुना हो। राजा यानी शासक का कर्तव्य है कि वह लोगों को अनुशासित रखे और कार्य संस्कृति को प्रेरित करे। अनुशासन एवं कार्य संस्कृति के अभाव में आर्थिक प्रगति संभव नहीं है। जिस समाज में लोग लापरवाह बने रहें, कार्य करने से बचते हों, समय का मूल्य न समझते हों और शासन चलाने वाले अपना हित साधने में लगे रहें, वहाँ संपन्नता आना संभव नहीं। महाभारत में वर्णित पांडव कौरवों के युद्ध की समाप्ति के बाद राजा युधिष्ठिर सरशैया पर लेटे भीष्म पितामह से राज्य कार्य संबंधी नीति वचन प्राप्त करते हैं। राजा के लिए क्या कृत्य हैं क्या नहीं, इस बाबत अनेकानेक बातें भीष्म बताते हैं। उसी प्रकरण में वे ये भी कहते हैं कि उस राजा को प्रजा ने मृत्युदंड दे देना चाहिए जो उनकी सुरक्षा को गंभीरता से नहीं लेता है।
जिस राजा के राज्य में चीखती चिल्लाती स्त्रियों का बलपूर्वक अपहरण होता है और उनके पति पुत्र रोते चिल्लाते रहते हैं, वह राजा मरा हुआ है, ना कि जीवित। जो राजा अपहरण की जा रही स्त्रियों की सुरक्षा के लिए समुचित कदम नहीं उठाता है और उनके दुखित बंधु बांधवों की विवशता से विचलित नहीं होता, वह जीते जी मरे हुए के समान है। उसके जीवित होने की कोई सार्थकता नहीं रह जाती। जो राजा अपनी जनता की रक्षा नहीं करता, उनकी धन संपदा छीनता या जब्त करता है, जो योग्य नेतृत्व से वंचित हो, उस निकृष्ट राजा को प्रजा ने बंधक बनाकर निर्दयतापूर्वक मार डालना चाहिए। राजा का कर्तव्य है अपनी प्रजा की रक्षा करना, उसको सुख समृद्धि के अवसर प्रदान करना, तभी वह जनता से कर वसूलने का हकदार बन सकता है। अपने कर्तव्यों का निर्वाह न करने वाला राजा को निकृष्ट कोटि का मानना चाहिए। उसके प्रति दया भाव रखे बिना ही परलोक भेज देना चाहिए। मैं आप सबका रक्षक हूँ, यह वचन देकर जो राजा रक्षा नहीं करता, उसे रोग एवं पागलपन से ग्रस्त कुत्ते की भांति सबने मिलकर मार डालना चाहिए। शासक का पहला कर्तव्य है कि वह भयमुक्त समाज की रचना करे। भयमुक्त निरीह निरपराध प्रजा के लिए, न कि अपराधियों के लिए। आजकल अपराधी निरंकुश स्वच्छंद विचरण करते हुए और सामान्य जन डरे सहमे दिखते हैं। जिस शासक के राज्य में ऐसा हो, उसे यहाँ पागल कुत्ते की संज्ञा दी गई है और उसका एक ही इलाज होता है, मृत्यु।